Welcome to Black Board Education. Friends, आज के अपने इस वीडियो में हम देखेंगे कि आखिर इंडिया अपने बॉर्डर्स पे LORROS servilance system को इंस्टॉल क्यों कर रहा है। एक the economic time का आर्टिकल है, India to enhance observation system LORROS at China Pakistan border. देखेंगे आज की वीडियो में कि अब तक सर्विलांस बॉर्डर का कैसे होता था और अभी क्या इंसिडेंसेस हुए हैं जिसके कारण इंडियन मिलिट्री को इसराइल से LORROS सिस्टम को परचेज़ करना पड़ रहा है। अगर आप इस लेक्चर का पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बैकग्राउंड देखते हैं कि आखिर हमें LORROS की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो आपको पता होगा पिछले बहुत समय से लगातार इंडिया और चाइना में बहुत सारे इन्फिल्ट्रेशन हुए हैं, बहुत सारे क्लैशेज हुए हैं, जिनमें से एक मेजर क्लैश देखने को मिला था गलवान वैली क्लैश, और चाइना ने कम्प्लीटली इंडिया को इस चीज़ के लिए ब्लेम कर दिया था। उसके साथ साथ चाइना से जो लगते हुए हमारे दूसरे बॉर्डर्स लाइक अरुणाचल का बॉर्डर हो गया, उत्तराखंड का बॉर्डर हो गया या लद्दाख का बॉर्डर हो गया, वहाँ बार बार चाइनीज़ सोल्जर्स काफ़ी अंदर तक चले आते हैं। इसके अलावा जो हमारा उत्तराखंड का बॉर्डर है, कुछ समय पहले आपने एक न्यूज़ सुना होगा कि वहाँ 100 से ज़्यादा जो चाइनीज़ सोल्जर्स हैं वो काफ़ी अंदर तक बाराहोती डिस्ट्रिक्ट में आ गए थे उत्तराखंड के, और वहाँ पे उन्होंने कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर को भी डैमेज किया था। अगर चाइना को छोड़ दें हम तो उसके अलावा देखेंगे कि फरवरी में पाकिस्तान के साथ हमारा एक सीज़ फायर एग्रीमेंट हुआ था, जिसके बाद से वहाँ बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन रुक गया था। लेकिन अभी न्यूज़ आ रहा है कि fresh infiltration from Pakistan testing LOC ceasefire, फिर से वहाँ से पाकिस्तान ने अपना जो सीज़ फायर वायलेशन है वो शुरू कर दिया है। इसके अलावा जो सिक्योरिटी ब्रीचेज हैं, जो हमारा कंप्लीट इंटरनेशनल बॉर्डर है, चाहे वो पाकिस्तान के साथ हो, चाहे म्यांमार के साथ हो, चाहे बांग्लादेश हो या नेपाल चीन हो, सिक्योरिटी ब्रीचेज हमेशा कहीं ना कहीं हमको फेस करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से हमें LORROS इंस्टॉल करने की ज़रूरत है। जो हमारे ITBP के सोल्जर्स हैं वो ऑलरेडी वहाँ सर्विलांस में लगे हुए हैं, बहुत सारे इक्विपमेंट्स लगे हुए हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि ये जैसा सिस्टम वहाँ इंस्टॉल होगा वो काफ़ी उनका ज़्यादा सिक्योरिटी सर्विलांस की जो कैपेबिलिटी होती है उसको बढ़ा देती है। अब देखते हैं कि क्या हमारा रियल थ्रेट जो है वो सिर्फ पाकिस्तान और चाइना के साथ है, तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। आप जो ये एरिया देख रहे हैं, ये वाला जो बांग्लादेश है, इसके साथ भी कई बार इस रीजन में जो अवैध प्रवासी होते हैं वो भारत में प्रवेश कर जाते हैं। इसके साथ साथ जो म्यांमार का इलाका है, आप यहाँ देख पाएंगे मार्क कर दिया गया म्यांमार का ये बॉर्डर जो है इंडिया के साथ, यहाँ से भी कई बार जो माइग्रेंट्स होते हैं वो किसी न किसी कारण से इंडिया में एंटर कर जाते हैं। जैसे अभी म्यांमार में कू हुआ था, उसके बाद से बहुत सारे मास लेवल पे यहाँ से लोग इंडिया में एंटर कर गए थे। इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम कह सकते हैं कि हमें LORROS की एक बिल्कुल कॉम्पैक्ट जो बॉर्डर सिक्योरिटी सर्विलांस है जो उसकी काफ़ी ज़रूरत है। देखते हैं LORROS के बारे में। तो LORROS को जो बनाने वाली फ्रेंड्स कंपनी है उसका नाम है इल्विट सिस्टम। जो ये कंपनी इसको डेवलप करती है, जो एक Israel based international defence electronics company है। ये कहाँ पे बेस्ड है? तो इसराइल बेस्ड है। इसके फीचर्स यहाँ दिए गए हैं, इसको आप आराम से पॉज करके पढ़ सकते हैं। कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि अगर इंडिया को अपने डिफेंस को, सिक्योरिटी को, सर्विलांस को स्ट्रॉन्ग करना है तो उसे इस सिस्टम की ज़रूरत है, क्योंकि आप जानते हैं कि पूरे वर्ल्ड में अगर सबसे बेहतरीन अगर बॉर्डर servilance system किसी का है तो वो है इसराइल का, जिसकी वजह से हम इसे परचेज़ करने वाले हैं। देखते हैं कि हमें या डिफेंस फोर्सेस को इसकी ज़रूरत क्यों है। तो हमें ये जानना होगा कि सबसे पहले जो हम servilance system बॉर्डर पे यूज़ कर रहे थे वो एक ह्यूमन टारगेट को 15 किलोमीटर तक के रेंज में डिटेक्ट कर लेती थी, ईजिली डिटेक्ट कर लेती थी, और उसके साथ जो व्हीकल्स वगैरह होती है उसको 20 किलोमीटर्स के रेंज में ईजिली डिटेक्ट कर लेती थी। लेकिन फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, क्योंकि हमें अगर अच्छे से सर्विलांस करना है तो हमारी इस कैपेबिलिटी को और बढ़ाना होगा। इसीलिए हमने LORROS लिया है। LORROS की जो कैपेबिलिटी है वो एक ह्यूमन टारगेट को 20 किलोमीटर दूर से ही डिटेक्ट कर लेती है, और साथ में जो मूविंग व्हीकल्स है उसको 40 किलोमीटर्स और स्टेशन व्हीकल को 15 किलोमीटर की दूरी से ईजिली डिटेक्ट कर लेती है। क्लियर है इससे कि हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को काफ़ी ज़्यादा इससे हेल्प होने वाला है। इसके अलावा जो ये सिस्टम है वो बहुत ही हाईटेक है, जिससे कि हम ऑल वेदर में कभी भी किसी भी मौसम में, चाहे दिन हो या रात हो, ईजिली हम वहाँ पे सर्विलांस कर सकते हैं, हम डिटेक्ट कर सकते हैं वहाँ इन्फिल्ट्रेशन का। और जितने पोरस बॉर्डर्स है, चाहे वो बांग्लादेश का हो चाहे पाकिस्तान का हो, उसका सर्विलांस में हमें वहाँ से काफ़ी आसानी मिलेगी। अब देखते हैं थोड़ा boss के बारे में। इसका फुल फॉर्म होता है बॉर्डर servilance system, जो DRDO के द्वारा डेवलप है। फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि अब तक हमने कोई भी बॉर्डर servilance system डेवलप नहीं किया है। DRDO ने एक सक्सेसफुली टेस्ट किया है boss सिस्टम का। इसका पूरा मतलब होता है बॉर्डर servilance system, जिससे बॉर्डर को हम देख सकते हैं। और करंटली इसको हमने डिप्लॉय कर रखा है लद्दाख के रीजन में। आप देख सकते हैं ये DRDO का एक विंग देहरादून में जो एस्टेब्लिश है उसके द्वारा बनाया गया था, और लद्दाख रीजन में इसको एस्टेब्लिश किया गया, जो अच्छे से ऑल वेदर किसी भी मौसम में या हाई अल्टीट्यूड पे आराम से इसको काम कर रहा है। लेकिन इससे और ज़्यादा हमें आगे देखने की ज़रूरत है, क्योंकि जो हमारी करंट रिक्वायरमेंट है वो पूरा इससे नहीं हो पाता है। यही रीज़न कि इसके साथ साथ हमें LORROS को प्रोक्योर करने की ज़रूरत अभी महसूस हो रही है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करिए। Thank you for watching.